पलेरा के स्थानिये क्रेसी उपजमंडी पैशर में समर्थन मूल पर चल रही उड़त मूमफली तिल खरीदी के लिए किसानों का जमामडा देखा गया किसानों द्वारा बताये गया कि कई दिनों से हम यहां अपनी फसल बेचने आए हैं लेकिन हमारी फसल की खरीदी नहीं की जा रही है क्वालिटी सर्वियर द्वारा हमारे माल को रिजेक्ट कर दिये जाता है और हमारी फसल से भी खराब फसलों को रख लिये जाता है जिससे किशान परिशान होकर अपनी समस्या सुनाने नायाब तैसिलार के पास पहुचे जहां उन्होंने अपनी समस्याओं को नायब तैसिलार के समक्ष रखा जिसके बाद नायब तैसिलार द्वारा मौके पर पहुँच कर मामले की जाच की गई इस संबंद में नायब तैसिलार सुरेंच चौधरी से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि सिकायत को लेकर पंचनामा बनाए गया है और जो भी किसानों की समस्या होगी उनका निराकरण किया जाएगा लोगाज बीच के भी कहते हैं पर बैपारी हैं उनका माल तोलेते हैं हम लोगाज पंदा देन से टर एंज पर नगा जिए वरदा क्या कहते हैं केते हैं महराज जी okay टो इसाब काल से पाइसों से यहां पड़ी हैं। अब साब पोर कशुनी जा इस से खराब डाड़ा चुकी है। हमाई जेब में सो पैसा नहीं है आप लिए अगर हमाई पाइस पैसा होता तो हमारा बहुत अच्छा है। इसे साब हम गई वादु है अब क्या करेंगे घर जाती है लेगा क्या नाम हमा पंपु पाल कहा की हो सैपरा कि क्या हुग यह हो गया है साब प्रेट कर लेकर यहाएं मुफ़ली डालने के लिए आज हमको कम से कद दस दन हो गई हम साब होते हैं ना कुछ सुन रहो ना मुफ़ली तुल लई और ना कुछ सुनाई कर रहो साब ना वर्दा तु ना मुण रखोर अब युष्ट है युश्ट है आज दस दिन के डरी रहा है अब नेसकी सिकात किस से की सब अभी किसा आफ साहब लोआ टैसिंदा साब यह पर भी करी त्यंक्री यह हो थाँ टैसिंदा सब लोओं कर दूब लोए अब त्सिंदा साब कराएं किनिher क्यों नहीं मुपनीब्स करें भी लिए इन टील हुआ हैं को है कि अपनी आड डाल गाए चेक बना कि दिया हुआ तो पाइसे आज उनकी खाथी में उनकी कमदा के वज में एक बोरी एक्ष्टा की मांग की गई थी जिसमें आज किसान के पती आख फस्तित के उन्होंने अपने कफिन में बताया है वो पंचनामा में लिख दिया गया है और आगई कारवाई के लिए स्रीयश्टियम सर्कूर जैसा निदिस करेंगे विश्टी कारवाई